वीडियो में ब्रेक लेना not very happy.
अभी डाउनलोड करें तक ऐप।
नमस्कार, आप देख रहे हैं Aaj Tak, आपके साथ मैं हूं Anjana Om Kashyap. भारतीय जनता पार्टी जिस कश्मीर के अनुच्छेद 370 को अब तक भारत और कश्मीर के बीच सबसे ऊंची दीवार मानती रही, वो दीवार अब गिर गई है। अगर इसका श्रेय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और साथ ही अमित शाह को जाता है, तो एक तीसरा व्यक्ति जिसकी भूमिका बेहद अहम रही वो इस वक्त हमारे साथ है। स्वागत है हमारे साथ जम्मू-कश्मीर के पूर्व राज्यपाल सत्यपाल मलिक जी हैं, जो अब गोरा, गोवा का भी कार्यभार संभालने वाले हैं। मेरा पहला सवाल आपसे यही है कि राजनीतिक व्यक्ति के तौर पर गवर्नर बनाए जाने वाले आप पहले व्यक्ति वहां पर थे, और संयोग देखिए कि आप ही आखिरी गवर्नर होंगे जम्मू-कश्मीर राज्य के। मेरा सवाल आपसे यह है कि जम्मू-कश्मीर का ये जो नया कश्मीर आप कहते हैं, ये पूरा सफर कैसा रहा आपकी नजर से?
देखिए, मेरी नगर नज़र से तो ये बहुत अच्छा सफ़र रहा। मैंने कश्मीर को किताबों में पढ़ा था और दिल्ली में लगभग सौ लोग हैं जो अपने को कश्मीर हैंड कहते थे, टीवी पे बैठ के बहस करते थे, उन सबों को मैंने सुना, लेकिन जैसा कश्मीर मैंने पाया ऐसा किसी को मालूम नहीं था, ना किताबों में था।
क्या था वो कश्मीर?
वो लोग बहुत अच्छे हैं, वहाँ का नौजवान बहुत प्रतिभाशाली है, वो पढ़ना चाहता है, बढ़ना चाहता है, देश के साथ रहना चाहता है। वहाँ कुछ फोर्सेज हैं जिन्होंने उसे ख़राब किया है, जिसमें शुरुआती दौर के जो जो यहाँ सरकार चलाते थे लोग और वहाँ के राजनेता जो ऐसी ऐसी वो अपनी जनता से कभी सच नहीं बोलते थे, उनको वो सपने दिखाते थे जो पूरे होने वाले नहीं थे, कभी आज़ादी का सपना, कभी ऑटोनॉमी का सपना, तो उससे वहाँ खराब हुए। लेकिन लोग बहुत अच्छे हैं, लड़के बहुत प्रतिभाशाली हैं, खिलाड़ी बहुत अच्छे हैं। एक टीम है फुटबॉल की जिसको हमने सपोर्ट किया, आज वो देश की तीन बड़ी टीमों में से है। उसने मोहन बागान को हराया हुआ है, चर्चिल अलमाओ को हराया हुआ है, उसने ईस्ट बंगाल को हराया हुआ है। वहाँ का क्रिकेट का लड़का जब सेलेक्ट होता है आईपीएल में, बीस हजार लोग उसके घर बधाई देने जाते हैं। वहाँ के बच्चे जैसे देश के सब बच्चे हैं बिल्कुल उसी तरह, पर ज़्यादा प्रतिभाशाली हैं, तो उनके साथ जाती हुई है।
ठीक है, इस पर मैं वापस आऊंगी, लेकिन उससे पहले आपको संकेत थे ना, क्योंकि चर्चा पहले से थी कि अनुच्छेद 370 को हटाया जा रहा है, आपको इस मिशन पर खास तौर से भेजा गया था?
नहीं नहीं, वो उस नहीं नहीं, ये बिल्कुल इस मिशन पे नहीं भेजा गया था मुझे। तो जब मैं भेजा गया मुझे लगता था शायद इसलिए भेजा गया कि मेरी स्वीकार्यता होगी। मेरा कोई बहुत उस तरह का बैकग्राउंड नहीं था कि माइनॉरिटी पॉलिटिक्स के लोग मुझसे बिद के। मैं अलीगढ़ का एमपी रहा था, मैंने चरण सिंह जी के साथ काम किया था, वीपी सिंह जी के साथ रहा था। फिर इसके बाद आ, मैं एक ऐसी पॉलिटिक्स से निकला था कि जिसमें वो मुझको पेंट नहीं कर सकते थे, और हुआ भी यही। इवन हुर्रियत भी हमारे जाने पे कोई रिएक्ट नहीं की, उसने भी ये नहीं कहा कि प्रधानमंत्री जी ने कोई स्टूज बिठा दिया है।
अब प्रतिभा पर आते हैं, जिस पर वापस आते हैं, जो मिशन था उस पर आते हैं, क्योंकि एक बार अनुच्छेद 370 हट गया, परिस्थितियां बदली, ये कहा गया कि हम ये कश्मीर की बेहतरी के लिए है। आप कह रहे हैं आपने बहुत प्रतिभा देखी, आपने उस ओर कदम बढ़ाए, लेकिन एक नाराजगी है क्या स्ट्रैटेजी है आपके पास? वो नाराजगी क्या सिर्फ फ्रैक्चर्ड और मैन्युफैक्चर्ड और आ, ये है कि आ, ये पार्टी वो पार्टी सब कुछ करती है, या फिर वाकई एक नाराजगी है, उस, उसके लिए क्या स्ट्रैटेजी है?
देखिए देखिए, आपको जान के हैरत होगी, जनता की नाराजगी और इन नेताओं की जो मेन स्ट्रीम वाले हैं या हुर्रियत वाले हैं, इनकी नाराजगी में फर्क है। दोनों को अलग अलग सवालों पे नाराजगी है। वहाँ की जनता जितनी हमसे नाराज है उससे ज़्यादा इन नेताओं से नाराज है। वो ये मानते हैं कि उनकी बर्बादी के लिए ये जिम्मेवार है। जो अमरनाथ यात्रा पे टट्टू लेके जाता है लड़का, उसके बदन पे शर्ट के बाद स्वेटर भी नहीं होता है। और इनके नेताओं के चार चार मुल्कों में मकान है, जितना लेविशली ये रहते हैं, जितना करप्शन इन्होंने किया है, जितना रुपया दिल्ली से गया है, अमित शाह साहब ने सही फरमाया एक मीटिंग में कि उसमें तो इनकी छतें भी सोने की हो जाती। तो जनता को नाराजगी उनसे ज्यादा है अपने नेताओं से। इस वक्त जनता में मैंने देखा 370 वाले मामले पे कोई ज्यादा वो नहीं है रिएक्शन, थोड़ा बहुत जो है वो स्टेटहुड पे है।
हाँ।
उस पे उस पे होम मिनिस्टर साहब कह चुके हैं कि सही समय आने पे हम स्टेटहुड भी वापस कर देंगे। तो उस लिहाज से मैं वो कोई नाराजगी, परमानेंट नाराजगी जैसी कोई चीज देखता नहीं हूं। और लोग अब खासतौर से नए लड़के वो फ्यूचर की तरफ देख रहे हैं कि अब हमको डेवलपमेंट करना है, नौकरियां बढ़ेंगी, इन्वेस्टमेंट आएगा, रास्ते खुलेंगे। तो नाराजगी से ज्यादा उम्मीदें हैं जो हमको पूरा करनी है।
ठीक है, इसी से जुड़ा दो सवाल आपसे पूछती हूँ।
जी।
आपका कहना है कि ये नाराजगी अस्थायी है, हाँ, ये परमानेंट नहीं है, अस्थायी है, लेकिन कब तक?
जी।
क्योंकि कोई भी लोकतंत्र बहाली की तरफ बढ़ाया गया कदम इन पाबंदियों के बीच में नहीं हो सकता है जो अभी भी धीरे धीरे आपने हटाए हैं।
आप जी।
दूसरी तरफ अगर उन्हें इंतजार करना है, कब तक करना है, कैसे वो दहशत के साय से निकल के अपने काम को शुरू करें? अगर वाकई ये सुरक्षा एजेंसियां उन्हें भरोसा दिला पाए तब तो दुकानें शुरू होंगी, फिर से व्यापार फिर से शुरू होगा। अभी तो दुकानें बंद, व्यापार ठप, क्या होगा सर?
देखिए, मैं आपको बताऊं, आप तो होके आई हैं, वहां पे साठ हजार बच्चों ने कल इम्तिहान दिया है। दुकानें तीन घंटा सुबह, तीन घंटा शाम खुलने लगी थी। दुकानों के बाहर पटरियों पे दुकानें थी, वो पूरा टाइम बारह घंटा सामान बेचती थी। पब्लिक ट्रांसपोर्ट भी चल गया था, कोई एबनॉर्मेलिटी नहीं है, कहीं कर्फ्यू नहीं लगा। कर्फ्यू तो पहले दिन से नहीं लगा है, शोर मचा रखा है बाहर, हमने कहीं कर्फ्यू नहीं लगाया। हमने थोड़ी इतनी पाबंदी की थी कि जुमे के दिन थोड़ा मूवमेंट रेस्ट्रिक्टेड रहे ताकि पत्थरबाज जो लोग हैं वो पत्थरबाजी करके उन्होंने तो हम हमारा ही नहीं एक ट्रक ड्राइवर मार दिया था पत्थरबाजी में, उसको कंट्रोल करने के लिए थोड़ी पाबंदी थी, अदरवाइज कोई पाबंदियां नहीं। तो शोर मचाया जा रहा सब शट डाउन ये वो। अच्छा, टेलीफोन तो कोई फंडामेंटल राइट नहीं होता है, ये ये क्या नाम आपका जिसको बोलते हैं, आ, मैं तो उसको
मोबाइल सेवाओं की बात कर रहे हैं।
एनीवेयर नहीं, मोबाइल तो कभी की बहाल internet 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 is not fundamental right.
internet internet के लिए।
उसको भी हमने इसलिए रोका कि मैं मैं बताता मैं बताता हूं आपको, मैं बिल्कुल नहीं यूज करता, मेरा कोई वो ट्विटर हैंडल नहीं है।
लेकिन सर आप भी दिल्ली आते होंगे तो राहत की सांस लेते होंगे कि आप इंटरनेट एक्सेस। अच्छा,
मैं तो खैर वो अलग बात है, मैं बता रहा हूं इंटरनेट का सबसे ज्यादा इस्तेमाल पाकिस्तानी एजेंसीज करती हैं। वो इन लोगों में जहर भरने के लिए भी, वो मोबिलाइजेशन के लिए भी, वो अपने लोगों की लोकेशन बताने के लिए भी, वो उनके काम आता था, हमारे कम काम आता था। और हमारा अंजना फर्स्ट प्रायोरिटी हमारी थी कि कश्मीरियों की जान बचाना है। हमें टेलीफोन और कश्मीरी में से चुनना होगा तो हम कश्मीरी को चुनेंगे। आपने देखा होगा हर घटना के बाद 1910 में 50 आदमी मरे, 1912 में 60 मरे, बुरहान वानी में 110 मरे, इतने लोग मरते थे। फारूक अब्दुल्ला साहब के बाई इलेक्शन में अकेले श्रीनगर शहर में 9 लोग मरे थे। हमने पंचायत के चुनाव कराए, 4000 लोग चुने गए पंच सरपंच, एक चिड़िया की कैजुअलिटी नहीं हुई। पार्लियामेंट का चुनाव हुआ, एक चिड़िया की कैजुअलिटी नहीं। और इतना बड़ा काम जिसको हम कहते हैं, दुनिया कहती है, 370 हट गया, एक चिड़िया नहीं मरी हमारी गोली से। हमने कहीं गोली नहीं चलाई, कहीं जाती नहीं की, और उस सिचुएशन को अवॉइड किया जिसमें गोली चलती है, वो हम अवॉइड इंटरनेट को रोक के ही कर पाए।
लेकिन आतंकियों ने अपनी तरफ से कोशिश करते, देखिए पांच मजदूरों को मारा उन्होंने।
वो अभी भी कर रहे हैं, वो करेंगे। अब आप मुझे ये बताइए, जो रोज भाषण देते थे ये सारे ये आ, बीच की पार्टियों के लोग, इन्होंने किसी ने कंडम किया? दिल्ली के प्रेस ने कंडम किया जितना करना चाहिए? आप कश्मीर में थोड़ी सी चीज होती है और उसको out of proportion blow up कर देते हैं और कश्मीर को डेमोनाइज कर रखा है। आप देखें, पिछले चार महीने पहले पहलगांव में एक राफ्ट डूब रही थी जिसमें पांच टूरिस्ट थे। उस बच्चे ने जिसकी वो राफ्ट थी, पांचों को बाहर निकाल दिया और अल्टीमेटली राफ्ट बचाने में खुद डूब के मर गया। कहीं ऐसा होता है? यहां से हरिद्वार आप जाइए, अगर आप टूरिस्ट हैं तो तीन बार लुट जाएंगे। वहां कोई टूरिस्ट लुटता नहीं, किसी के साथ जाती नहीं होती, कोई टूरिस्ट कत्ल नहीं होता, कहीं कत्लो गारत नहीं है। जो झगड़ा है हमारा और टेररिस्ट का है। मेरठ जिले में पांच आदमी रोज मरते हैं, अलीगढ़ में पांच आदमी रोज मरते हैं, पटना में तो आप वहां से हैं और देखती होंगी ज्यादा लोग मरते हैं ना।
देखिएगा योगी जी, नीतीश जी आपसे नाराज ना हो जाए, आप उनके कानून में।
वो वो उनकी वजह से नहीं, वो तो हमारी बनावट है नॉर्थ इंडिया की। तो वहां कश्मीर में ऐसा नहीं है, पीसफुल लोग हैं, कुछ नहीं है, सिर्फ हमारा टेररिस्टों का झगड़ा है। लेकिन मैंने जाके टेररिस्टों वहां जो नैरेटिव सेल कर रखा था, मैंने कोशिश ये की कि मैं सारी सरकारी जानकारी के आधार पे काम ना करूं, जो बच्चे राष्ट्रीय गान पे खड़े होते थे मैंने उनसे संपर्क किया, 200 बच्चे मेरे टच में थे, मैं उनसे पूछता था बताइए, उन्होंने कहा साहब हमें, हम ना दिल्ली से खुश हैं, ना हम पाकिस्तान से खुश हैं, ना हम हुर्रियत से खुश हैं, ना हम इन पार्टियों से खुश हैं, हमारे सामने अंधेरा है, लेकिन हम करना बहुत कुछ चाहते हैं, मुल्क के साथ रहना चाहते हैं। इस वक्त क्या है कि एक तो अहले हदीस वहाँ एक संगठन है जो बाहर से रुपया आता है वो लोग हैं। फिर सबसे बड़ा खतरा जो लोगों को यहाँ पता ही नहीं, आप लोग लिख नहीं रहे, मैं आपको एक नोट दूंगा, जमात है वहां, जमात के 20% लोग तो सेक्रेटेरिएट में हैं, टीचर्स में उनके लोग हैं, यूनिवर्सिटी में उस उनके लोग हैं, और वो पॉइजन करते हैं। वो जो है, जो देवबंदी, जो आप समझिए वहाबी सेंटीमेंट है या वहाबी टीचिंग्स है, वो सिखाते हैं। उन खिलाफ क्या एक्शन हुआ, मैंने पूछा पुलिस के लोगों से, उन्होंने कहा 30 लोग पकड़े हैं। जमात 30 लोगों की नहीं है, जमात एक बहुत खतरनाक संस्था है, जब तक इसको ठीक नहीं करेंगे। अच्छा, महबूबा मुफ्ती की पार्टी जमात की पार्टी है, जमात जो आइडियोलॉजी देती है उसी को आगे बढ़ाते हैं।
सर, सरकार तो आप ही लोगों ने बनाई ना उनके साथ, तब नहीं पता था।
अब वो एक वो, वो तो भुगत रहे हैं उसको हम, वो एक अलग चीज है। पर कश्मीर को अगर ठीक करना है तो सख्ती के साथ जमात से निपटना होगा। आखिरकार इस्लामिक मुल्क भी निपट रहे हैं, मिस्र ने आखिर मुस्लिम ब्रदरहुड से निपटे तभी आज पीसफुली चल रहे हैं, तो हमको बांग्लादेश ने जमात के साथ निपटा तभी पीसफुली चल रहे हैं। हमको भी कश्मीर में हमारा आम कश्मीरी से कोई झगड़ा नहीं है। टेररिस्ट जो है वो जमात का पैदा किया हुआ है। आप हैरत करेंगे, ना हुर्रियत के, ना इन दोनों पार्टियों के, ना और किसी के, ना मौलवियों के, किसी का बच्चा नहीं मरता, सबके बच्चे बाहर पढ़ रहे हैं। आम कश्मीरी के बच्चे को पॉइजन करके ये लोग मरवाते हैं। तो ये बात हमको ग्रिल करके बताना पड़ेगी कि ये तुम्हारे विनाश के काम कर रहे हैं और इनसे आप अलग हो जाओ, और इनके खिलाफ सख्ती के साथ। इनके बड़े एसेट्स हैं। एक जमाना तो ये था कि सेब की एक पेटी बिकती थी, 5 रुपए जमात के कट जाते थे अलग से। तो इन इनके खिलाफ जब तक एक्शन नहीं होगा तब तक चीजें काबू में नहीं। एक काम हुआ है मेरे जाने के बाद कि नई भर्ती ऑलमोस्ट नील हो गई थी, नए लड़के नहीं जा रहे थे इसमें। पत्थरबाजी जुमे के दिन जो होती थी वो बिल्कुल बंद हो गई थी, सिर्फ वहां होती थी जहां का लड़का किसी एनकाउंटर में घिरा हुआ है तो उसकी मदद के लिए पत्थरबाजी होती थी, बंद हो गई थी। लोगों का टेम्पर डाउन हुआ था, समझ में आया था। और एक सेंस ऑफ दुनिया में जहां भी जहां भी दुनिया में कहीं आपने तो स्टडी किया होगा, जहां भी कहीं ये इंसर्जेंसी हुई है वहां एक समय आता है जिसको सेंस ऑफ फटीग कहते हैं। तो मेरे लोगों को समझाने से, बात करने से, बोलने से कुछ लोगों को अच्छा भी नहीं लगता था कि गवर्नर नहीं बोला करते, पर उन्हें ये पता नहीं था कि मैं चीफ मिनिस्टर भी हूं। तो मैं बोलता था, अच्छी बात बोलता था, तो उससे इतना टेम्पर डाउन आ गया था कि हमारे होम मिनिस्टर जब वहां गए हैं, 30 साल में पहली बार हुर्रियत ने बंद की कॉल नहीं दी है। लोगों की समझ में आने लगा था, लड़कों ने उसमें जाना बंद कर दिया था। नई भर हर, हर, हर हर महीने छह सात छह सात लड़के जाते थे, अब बिल्कुल नहीं जा रहे।
ये बहुत अच्छा इंटरेस्टिंग आपने शब्द यूज किया, सेंस ऑफ फटीग। मेरा सवाल आपसे ये है कि सेंस ऑफ फटीग के भरोसे क्या हम हैं कि धीरे धीरे वो खुद ही थक जाएंगे और उसके बाद जीवन सामान्य हो जाए?
मेरी बात को अदरवाइज ना लें, मैं प्रधानमंत्री जी को जानता हूं, उनसे मिला हूं, एट लेंथ मेरी बात हुई। आप जान के हैरत करेंगे कि he is very emotional about Kashmir. वो कश्मीर के लिए इतना करना चाहते हैं, बल्कि जब हम पीओके की बात करते हैं तो हथियार से लेने की बात नहीं करते, हम कश्मीर को इतना डेवलप कर देना चाहते हैं, कश्मीरी लोगों की ज़िंदगी इतनी खुशहाल कर देना चाहते हैं कि पीओके के लोग उसको देख के कहें कि हम तो इनके साथ मिलेंगे। प्रधानमंत्री का एक नक्शा है, ये जो लोग जो लोग भेजे भी हैं, जो नए एलजी गए हैं, I wish him well, वो आए थे मुझे मिलने, वो he is very well educated about Kashmir. Kashmir का जो पैकेज पहला था पीएम का, उन्होंने ही भेजा था, वो बहुत अच्छा करेंगे और वो भेजे ही डेवलपमेंट की दृष्टि से।
ठीक है, मुर्मू साहब पे मैं बाद में आऊंगी सर। अब एक बार जरा आते हैं कि अगर सब कुछ अच्छा है, सब परिस्थितियां बेहतरी की तरफ जा रही हैं, आपको यूरोपियन यूनियन के सांसदों के एक डेलीगेशन को भेजने की जरूरत क्यों पड़ गई? सबसे ज्यादा इसी वजह से अब नई कंट्रोवर्सी आ गई है।
देखिए, कंट्रोवर्सी तो लोग करते हैं, लेकिन लोग ये नहीं देखते कि इससे कितना फायदा हुआ। जो हमारा व्यू पॉइंट था वो उन्होंने कहा, तो हमारा क्या नुकसान था? हमें पता था कि हम साफ हैं, हमारे यहाँ कोई गड़बड़ नहीं है, आएंगे देखेंगे। अपने देश के तो एक आध चैनल, हम एक ये बीबीसी वगैरह और कोई लोग, ये तो तमाम तरह की बातें कर रहे थे। उस डेलीगेशन ने तो आके कहा कि सब ठीक है, उन्होंने सारी चीजें होती हुई देखी।
वो कह रहे हैं वो आपकी राजनीति की सोच वाले हैं, वो राइट विंगर्स हैं, वो नाजी सोच वाले हैं, वो इस्लामोफोबिया से ग्रस्त लोग आप लोगों ने बुलाए वहां।
ये तो चार्ज है उन लोगों का, उन लोगों ने खुद जवाब दे दिया, मैं क्या दूं। उन्होंने कहा कि राइट विंगर्स होते तो हम कई कई बार कैसे चुने जाते।
गैरों पर करम और अपनों पर सितम, ये कहना है देश की पार्टियों का कि आपने राहुल गांधी को रोक दिया, आपने सभी पार्टियों को एयरपोर्ट से लौटा दिया।
देश की पार्टियां, देखिए देखिए जो यहां से ये तय करके जाए कि मुझे वहां आग लगानी है, राहुल गांधी ने शर्त लगा दी कि मुझे सबसे मिलवाइए, प्रेस से भी मिलवाइए, मुझे उनसे जो जेल में है उनसे मिलवाइए, फला फला से मिलवाइए। भाई तुम रिश्तेदार हो किसी के जो मिलवाया जाए, आप किसी के बाप बहन भाई स्पाउस होंगे तो मिलवाया जाएगा। जो अभी नियम है, अभी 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 नियम ये है।
राजनीतिक पार्टी है ना सर,
तो राजनीतिक पार्टियों को हम आज राजनीति करने का मौका नहीं है, हम आप वहां जाएं और आके झूठ बोलें, इसलिए हमने आपको रोका। इन लोगों के बारे में हमें तय जो देखेंगे बोलेंगे।
नहीं आ, आप उनको कटघरे में खड़ा करते थे कि ये लोग अंतर्राष्ट्रीयकरण कर देते हैं, कभी अधीर रंजन चौधरी बोल देते हैं। आप लोग हमेशा कहते रहे और भारत ये मानता है, आप लोग क्या, ये भारत का स्टैंड है कि द्विपक्षीय है कश्मीर का मुद्दा, अंतर्राष्ट्रीयकरण नहीं हुआ क्या सर?
नहीं, इससे अंतरा अंत अंतरराष्ट्रीयकरण बिल्कुल नहीं हुआ, चूंकि वो ईयू के प्रतिनिधि ऑफिशियली नहीं थे।
ईयू ने नहीं भेजा था, ईयू की एंट्री नहीं हुई थी, ईयू के कुछ सांसद आए थे, इंडिविजुअल कैपेसिटी में आए थे, इसलिए कोई अंतर्राष्ट्रीयकरण नहीं हुआ।
अनाधिक मतलब आधिकारिक रूप से नहीं थे, इसलिए आपका कहना है कि
अधिक अधिक आधिकारिक, हाँ, इसलिए कोई अंतर्राष्ट्रीयकरण नहीं हुआ, ये गलत बात है।
वो कह रहे मोदी जी ने एक पीआर स्टंट किया, सब कुछ प्लान करके स्टेज किया गया, इस पर आपका क्या जवाब?
देखिए, ये फ्रस्ट्रेटेड हैं चूँकि मोदी जी जो भी करते हैं उसको सक्सेसफुली करते हैं। मोदी जी विदेश में जाते हैं तो वहाँ भी कुछ ना कुछ उनका हो जाता है जिससे दुखी हो जाते हैं, तो इसका तो मेरे पास इलाज नहीं है।
आप एक के बाद एक कदम उठा रहे थे, अपने लेवल पे कोशिश कर रहे थे, ये गोवा के लिए जो आपको चुना गया, इसको किस तरह से देखा जाए?
नहीं, ये तो जो चुनने वाले हैं उनको पता होगा, पर मेरे लिए तो अच्छा है कि मैंने बहुत मेहनत की है, अब मैं थोड़ा आराम से रहूँगा। और गोवा एक अच्छी जगह है, पीसफुल जगह है, वहाँ एक नौजवान चीफ मिनिस्टर है, कोई कंट्रोवर्सी नहीं है, अच्छे से सरकार चलाता है।
कश्मीर तो अब आपकी नजर से आपने पूरा बदलाव देखा, सबसे संगीन मोड़ पर इस वक्त जम्मू-कश्मीर है, एक स्मूथ ट्रांजिशन की तरफ बढ़ रहे थे, बेहतर नहीं होता आपकी नजर में होता?
जी। नहीं नहीं, देखिए, एक कोई भी चीज़ एक जैसी नहीं चलती है। गंगा पहाड़ में एक जैसी है, फिर नीचे आती है दूसरे जैसी है, वहाँ आके मैदान में वो धीरे धीरे चलने लगती है। असली जो ट्रांजिशन, जो खतरनाक टाइम था वो था असेंबली डिसॉल्व करने वाला डिसीजन, वो नहीं होता तो 370 नहीं होता। वो सक्सेसफुली किया, उसका रिएक्शन भी नहीं होने दिया, कोर्ट ने भी इनका उठा के फेंक दिया, परफेक्ट, उसमें कोई इल्ज़ाम नहीं लगने दिया सेंटर के ऊपर, कोई सेंटर का उसमें इन्वॉल्वमेंट था, बिल्कुल इंडिपेंडेंटली मैंने किया। और इसमें भी जो मेरे करने का काम था मैंने ठीक से किया, लेकिन ज़रूरी नहीं है कि जो ये काम करे वो डेवलपमेंट भी बढ़िया करेगा। ये अच्छे दोनों ब्यूरोक्रेट्स हैं, तजुर्बेकार हैं, डेवलपमेंट का काम मैं समझता हूँ यही अच्छा करेंगे।
गोवा जा रहे हैं, वहां के लिए कोई बड़ा प्लान तो नहीं है?
वहाँ गोवा, गोवा बहुत, देखिए, यूँ तो कश्मीर में भी गवर्नर गोल्फ खेलते थे और शाम को आराम से रहते थे, मैं भी रह सकता था, लेकिन मुझे पता था क्या करना है। गोवा में सभी लोगों का ये कहना है कि आराम करने की जगह है, तो वहाँ लिखूंगा, पढ़ूंगा, <laughs> आराम से रहूंगा, मैं कोई प्रॉब्लम क्रिएट नहीं करूंगा, ना अपने लिए ना सरकार के लिए। और बहुत ही वंडरफुल वहाँ का चीफ मिनिस्टर है हमारा नौजवान, उसको कामयाब करेंगे।
बहुत बहुत धन्यवाद आपका सत्यपाल मलिक जी, और बहुत आपको शुभकामनाएं गोवा के अपने मिशन के लिए।
नहीं नहीं, आप, मैं aaj tak को, पूरे aaj tak को आमंत्रित करता हूँ गोवा के लिए।
और आप हमेशा ही aaj tak को इंटरव्यू भी देते हैं, अपनी बात स्पष्टता से यहाँ रखते हैं, जिससे तस्वीर अंदर की समझ में आती है।
और ड्यूटी
आपका बहुत बहुत धन्यवाद,
मेरा सुरेंद्र प्रताप जी के ज़माने से लगाव है और आपकी क्रेडिबिलिटी है, इसलिए thank you, thank you.
बहुत बहुत धन्यवाद Satyapal। देश दुनिया की बाकी खबरों के लिए आप देखते रहिए aaj tak.
लेटेस्ट खबरों के लिए यूँ ही देखते रहिए aaj tak और इस वीडियो के पसंद आने पर लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करना ना भूलें।